आज हम जानेंगे कि आत्मा एक शरीर को छोड़कर दूसरे शरीर में कैसे प्रवेश करती है। ये प्रश्न कईयों के मन में उठता है। तो जैन दर्शन के अनुसार हर व्यक्ति स्थूल शरीर के साथ जिसमें वो रहता है, उसके अलावा दो और सूक्ष्म शरीर हमेशा उसके साथ रहते हैं। उनका नाम है तेजस और कार्मन, और तब तक रहते हैं जब तक व्यक्ति पूर्ण रूप से मुक्त न हो जाए। तो जब व्यक्ति मृत्यु को प्राप्त होता है तो स्थूल शरीर जमीन पर ही पड़े रह जाता है और दोनों सूक्ष्म शरीर तेजस और कार्मन आत्मा के साथ चले जाते हैं। ये शरीर आत्मा के साथ चिपके हुए ही रहते हैं, उससे अलग नहीं होते। इसलिए इन शरीरों के माध्यम से आत्मा नए स्थूल शरीर को प्राप्त कर लेती है, चाहे फिर वो मनुष्य का शरीर हो, देव का हो, पशु पक्षी का हो, narak का हो या फिर जीव जंतु का। ये दो शरीर इतने सूक्ष्म होते हैं कि कहीं भी बिना रोक टोक के आ जा सकते हैं, जैसे कठोर लोह पिंड में अग्नि आसानी से समा जाती है। इन दो सूक्ष्म शरीरों का अपना कोई आकार विशेष नहीं होता। जैसे पानी को किसी भी बर्तन में डालने पर वो बर्तन के अनुसार उसमें आकार ले लेता है, ठीक इसी तरह से ये दो सूक्ष्म शरीर भी नए स्थूल शरीर में अपना आकार लेकर ढल जाते हैं। तो आत्मा स्थूल शरीर बदलती रहती है, सूक्ष्म शरीर वही के वही रहते हैं। तो इन सूक्ष्म शरीरों के माध्यम से आत्मा एक शरीर से दूसरे शरीर को प्राप्त करती रहती है और संसार चक्र में घूमती रहती है। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।